Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज हम हमारा नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है glimpse of india. ठीक है, आप मेरी बात सुनो कि भाई ये जो चैप्टर है ना, इसके अंदर तीन अलग-अलग चैप्टर्स हैं। Glimpse of india के अंदर तीन अलग-अलग चैप्टर्स हैं अलग-अलग टॉपिक पे। ठीक है, तो इसीलिए हम इस चैप्टर को क्या करेंगे कि एक दिन हम इन तीनों, तीनों चैप्टर्स के सारे ओवरव्यूज़, वर्ड मीनिंग्स और क्वेश्चन एंड आंसर्स करेंगे Ncert वाले, और एक दिन हम इन तीनों चैप्टर्स के PYQs, MCQs वगैरह सारे करेंगे। तो आज की क्लास में हम क्या करेंगे, आज की क्लास में हम इनके ओवरव्यूज़ देखेंगे, मतलब इनको एक बार रिवाइज करेंगे कि चैप्टर में क्या हुआ था। उसके बाद इसकी थीम देखेंगे, थीम के बाद इसके वर्ड मीनिंग्स और फिर इसके सबके Ncert वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स करेंगे। ठीक है, तो आ जाओ इसको जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो भाई सबसे पहला जो चैप्टर है इसके अंदर, सबसे पहला glimpse of india के अंदर जो फर्स्ट चैप्टर था वो था आपका अ बेकर फ्रॉम गोवा, है ना। किसके द्वारा लिखा गया है? लूशियो रॉड्रिगस के द्वारा। ठीक है, अ बेकर फ्रॉम गोवा हमने पढ़ी थी जिसमें बताया गया कि गोवा में बेकर्स की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ब्रेड का कितना महत्व है। ठीक है, यही हमने पढ़ा था इस चैप्टर में। इसका एक बार ओवरव्यू देख लो ताकि आपको रिवाइज हो जाए कि हमने चैप्टर में क्या पढ़ा था। So the lesson begin with how narrators elders often recall the time when Goa was under the rule of the Portuguese. Lesson start कैसे हुआ था कि जो नरेटर थे इस चैप्टर के, वो हमें बताते हैं कि उनके जो पूर्वज थे या उनके जो बड़े थे वो हमेशा याद करते थे कि भाई किस-, कैसे ब्रेड बना करती थी जब पोर्टुगीज़ का रूल था। They talk how the importance of bakers is still maintained in their villages even after the Portuguese have left. वो बात करते हैं कि भाई अभी भी बेकर्स और ब्रेड की उतनी ही इम्पोर्टेंस है, महत्वता है हमारे गांव में। गांव क्या था? गोवान, गोवा का विलेज है ना, गोवान विलेज। ठीक है, वहाँ पे अभी भी पोर्टुगीज रूल भले से नहीं है लेकिन अभी भी ब्रेड उतनी ही इम्पोर्टेंट है। They are known as padders in Goa. Bakers को क्या बोला जाता था गोवा में? Padders. The mixers, molders and their time-tested furnaces continue to serve the people of Goa with their famous bread loaves. ठीक है, अब ये जो पैडर्स होते थे इनमें मिक्सर्स होते थे। मिक्सर्स जो पूरा, आ, उसका मिक्सचर बना रहे हैं, बैटर बना रहे हैं केक का या ब्रेड का, है ना। और जो मोल्डर्स होते थे, जो मोल्ड बनाते थे, मोल्ड जिस शेप में आपको आपकी ब्रेड चाहिए बेकिंग के टाइम, वो आपके मोल्ड्स कहलाते हैं, है ना। और जो बेकर्स होते थे, ये सारे लोग बहुत इंपॉर्टेंट थे गोवा के विलेज में। और इनकी फर्नेसेस, भट्टियाँ जो अभी भी उतने ही एफिशिएंटली वर्क कर रही हैं, इसलिए लिखा है टाइम टेस्टेड। ठीक है, कि वक्त के साथ साथ अभी भी वो उतनी ही एफिशिएंट है, इसलिए टाइम टेस्टेड।
It is possible that the original ones may not exist, but their profession is being continued by their sons. ये पॉसिबल है कि अब जो वो पैडर्स प्रॉपर ओरिजिनल वाले थे वो नहीं हो, लेकिन अभी भी उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो आगे की जनरेशन है, वो ये काम संभाल रहे हैं और उतने ही बखूबी कर भी रहे हैं। The thud of their bamboo stick can still be heard in some parts of the village. Thud ऐसा होता है ना, अपन बैम्बू स्टिक या कोई स्टिक मारते हैं ज़मीन पे तो आवाज़ आती है, वो आवाज़ अभी भी गोवा के कई विलेज के हिस्से में सुनाई देती है, मतलब अभी भी वो लोग आते हैं ब्रेड बेचने। The same jingling thud would wake the narrator and his friends during their childhood days, who would go running to him without brushing or washing their mouth properly. फिर यहाँ पे ऑथर जो नरेटर है वो अपना टाइम याद करते हैं कि जब हम छोटे थे तो यही आवाज़ आती थी, तो हम अपने घरों से जल्दी जल्दी निकल कर आते थे, ना ही हम ब्रश करते थे ना अपना मुंह धोते थे और डायरेक्ट जाकर वहाँ पर ब्रेड खाने चले जाते थे। I was the, sorry, it was the maid servant of the house who collected the loaves with, while children sorted out the bread bagels for themselves. ठीक है, जो घर की जो नौकरानी होती थी वो ब्रेड लाती थी घर के लिए, और जो बच्चे होते थे वो बैंगल्स ऐसी गोल गोल वाली ब्रेड होती थी वो लेते थे। Bakery products have importance in the culture and tradition of Goa. इन प्रोडक्ट्स की, इन बेकरी प्रोडक्ट्स की बहुत ज़्यादा वैल्यू है गोवा के प्रथा और कल्चर में। Bol or sweet bread is a part, bol और sweet bread is a part of marriage gifts. Cakes and bolinhas or coconut cookies are eaten at every festival, and the lady of the house prepares sandwiches at her daughter's engagement. Ball, ball होती है स्वीट मीठी ब्रेड होती है, वो वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी कोई मैरिज वगैरह होती थी तो गिफ्ट के फॉर्म में दिए जाते थे। केक्स और बोलिनहास या कोकोनट कुकीज़ जो होती थी वो हर फेस्टिवल में दी जाती थी, खाई जाती थी। और इंगेजमेंट के टाइम जो मदर होती थी डॉटर की, वो सैंडविचेस बनाती थी ब्रेड के। Earlier bakers wore a unique frock of knee length known as kabai, but during the narrator's childhood days, they wore a shirt and a trouser of length slightly shorter than the usual ones. ठीक है, पहले जो ड्रेस बेकर्स पहनते थे उसको क्या बोला जाता था? कबाई, जो एक फ्रॉक जैसी होती थी। लेकिन जब नरेटर का टाइम था, जब उनका बचपना था, उस टाइम वो कैसे कपड़े पहनते थे? शर्ट और ऐसे ट्राउजर्स जो नी लेंथ से नीचे और पूरी लेंथ से ऊपर होते थे। They generally collected their bills at the end of every month. और वो क्या करते थे, जैसे दूध वाला होता है, दूध वाले का हम हर महीने हिसाब करते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे ब्रेड वाले जो होते थे उनका भी हर महीने हिसाब होता था। और bakery has continued to be a profitable profession, managing to keep their families joyous and prosperous. Bakery ने अभी बहुत, मतलब ये क्या था, एक प्रॉफिटेबल काम, बिजनेस था, इसमें बहुत प्रॉफिट होता था क्योंकि वहाँ पे इतनी इंपॉर्टेंस थी कि हर घर में हर फेस्टिवल में ब्रेड तो होती ही होती थी। ठीक है, इस तरीके से आपका यहाँ क्या हुआ, आपने पूरा चैप्टर आपका रिवाइज कर लिया। अब इसकी हिंदी ट्रांसलेशन भी देख लो। पाठ की शुरुआत इस बात से होती है कि कैसे बुजुर्ग अक्सर उस समय को याद करते हैं जब गोवा पुर्तगालियों के शासन में था।
वे बात करते हैं कि कैसे पुर्तगालियों के जाने के बाद भी उनके गांव में बेकर्स का महत्व बरकरार है। उन्हें गोवा में पैडर्स के नाम से जाना जाता है। मिक्सर, मोल्डर्स और उनकी समय परीक्षित परीक्षित भट्टियां गोवा के लोगों को उनकी प्रसिद्ध ब्रेड परोसती रहती हैं। ये संभव है कि पुराने बेकर्स अब मौजूद ना हो, लेकिन उनका पेशा उनके बेटों द्वारा जारी रखा जा रहा है। उनके बांस की डंडी की गड़गड़ाहट अभी भी गांव के कुछ हिस्सों में सुनी जा सकती है। वहीं झंझनाहट कथाकार और उसके दोस्तों को उनके बचपन के दिनों में जगाती थी, जो बिना ब्रश किए या अपना मुंह धोए बिना ही उनके पास दौड़ते थे। घर की नौकरानी ही ब्रेड बटोरती थी, जबकि बच्चे अपने लिए चूड़ी के आकार की ब्रेड, जिसको कंको कहा जाता है, वो छांटते थे। गोवा की संस्कृति और परंपराओं में बेकरी उत्पादों का महत्व है। बोल या स्वीट ब्रेड शादी के तोहफे का एक हिस्सा है। केक और बॉलिन्हा या नारियल कुकीज़ हर त्यौहार पर खाई जाती हैं और घर की महिला अपनी बेटी की सगाई में सैंडविच बनाती है। पहले बेकर्स घुटने की लंबाई तक का एक अनोखा फ्रॉक पहना करते थे, जिसे कबाई के नाम से जाना जाता था। लेकिन नरेटर के बचपन के दिनों में वह शर्ट और पतलून पहनते थे, जो सामान्य लोगों की तुलना में थोड़ी छोटी थी। वह आमतौर पर हर महीने के अंत में अपने बिल जमा करते थे। बेकरी एक लाभदायक पेशा बना हुआ है, जो अपने परिवारों को खुशहाल और समृद्ध रखने का प्रबंधन करता है। ठीक है, इस तरीके से आपने अभी जो हमने पढ़ा ओवरव्यू, उसका ये हिंदी ट्रांसलेशन था ताकि आप याद रख सको। अब इसकी थीम देखो इस चैप्टर की। The author reminisces the old time that he spent in Goa and the significance of a bakery in his life. Author जो है अपने बचपन का समय याद कर रहा है कि उस टाइम जो है गोवा में कितना मतलब बेकरी की महत्वता थी और उसकी लाइफ में भी कितनी इंपॉर्टेंस थी। The narrative is a nostalgic writing based on the culture of bakery in Goa, and it highlights the important social position of bakery goods and bakers in Goan culture and tradition. जो नैरेटिव है, मतलब जो स्टोरी है, वो एक नॉस्टैल्जिक उस पर बेस्ड है ना, नॉस्टैल्जिक राइटिंग जिसमें आप अपना पुरानी यादें याद कर रहे हो, और साथ में वो ये भी बता रहा है कि भाई उस टाइम में या अभी भी क्या था कि गोवा के कल्चर में ब्रेड की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी। The chapter delves deep in the Goan bakery profession with the place gets from the Portuguese colonization. ठीक है, जब पोर्टुगीज कॉलोनाइजेशन हुआ था उस टाइम ये गोवा में ये सारी चीज़ें स्टार्ट हुई थी, जिसकी आज इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गई है। क्लियर है, ये इसकी थीम हो गई। इसके वर्ड मीनिंग्स देख लो। रेमिनिसाइजिंग नॉस्टैल्जिकली, पुरानी यादों को ताज़ा करना या याद करना। लोव्स, रोटियां या ब्रेड, ठीक है। वैनिश्ड, ओझल होना। फर्नेस, भट्टी। एक्सटिंग्विश्ड, बुझना या बुझाना। हेराल्डिंग, घोषणा। कंपेनियन, साथी। जिंगलिंग, झंझनाहट। स्टाफ, कर, कर्मचारी। रब्यूक, डांट फटकार। फ्रेगरेंस, खुशबू। पैरापेट, मुंडेर। फीस्ट, भोज, भोज खाना वगैरह जो होता है। बॉलिनहाज, ऐसे मतलब बड़ी बड़ी ऐसी बॉल की शेप में ब्रेड होती थी।
प्लम फिजिक मोटा शरीर, ओपन टेस्टिमोनी गवाही। ठीक है, आप इसके Ncert वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स देख लो, फिर इसका जो नेक्स्ट चैप्टर है कुर्ग वो देखेंगे। तो what are the elders in Goa nostalgic about, जो गोवा के बड़े थे वो किस चीज़ को याद कर रहे थे? तो elders in Goa are nostalgic about the good old Portuguese days and their love of bread loaves. तो किस चीज़ को याद कर रहे थे वो कि भाई उस वक्त जब पोर्टुगीज़ का रूल था, इतना अच्छा टाइम था और इतनी अच्छी ब्रेड हमें खाने को मिलती थी। Those eaters of loaves might have died but the makers are still there. ठीक है, अब भले ही वो जो लोग थे जो वो खाते थे वो इस दुनिया में नहीं हो, लेकिन अभी भी उन्हें बनाने वाले इस दुनिया में मौजूद हैं। Is bread making still popular in Goa? Goa, how do you know? क्या अभी भी गोवा में ब्रेड मेकिंग उतनी ही पॉपुलर है? अगर है तो आपको कैसे पता, ये बताना है। Yes, bread making is still popular in Goa. This is clear from the fact that there are still the mixers, the moulders and those who bake the loaves. तो अभी भी ब्रेड मेकिंग उतनी ही पॉपुलर है गोवा में, क्यों? क्योंकि अभी भी वहाँ पर बैटर बनाने वाले, मोल्ड्स बनाने वाले, ब्रेड बेक करने वाले मौजूद हैं। The fire in the furnaces has not yet been extinguished. जो भट्टियों में आग लगी हुई है वो अभी भी बुझी नहीं है। The thud and jingle of the bakers bamboo can still be heard in certain places. और जो पैडर्स या जो आते थे बेचने ब्रेड, उनकी बैम्बू की झंझनाहट अभी भी गांव के कहीं हिस्सों में सुनाई देती है, जिससे पता चलता है कि अभी भी पॉपुलर है। What is the baker called? Baker को क्या बोला जाता था? पैडर। ठीक है। When would the baker come every day? Why did the children run to meet him? ठीक है, कब आता था बेकर, रोज के टाइम कब आता था वो टाइम बताना, और बच्चे क्यों उससे मिलने भागे चले जाते थे। तो the baker used to come twice a day, वो दो बार आता था दिन में। The children ran to meet and greet him, they did so because they longed for the bread bangles. Children जो है उसके पास जाते थे, उससे मिलते थे और उन्हें जो है ब्रेड बैंगल्स खानी होती थी। ठीक है, इस तरीके से आप लिखोगे। मैच द फॉलोइंग, ठीक है, आपको इनको मैच करना है कि what is a must. Marriage gifts में क्या ज़रूरी है, क्या ज़रूरी था मैरिज गिफ्ट में, क्या ज़रूरी था? स्वीट ब्रेड है ना, जिसको बॉल बोला जाता था गिफ्ट के रूप में। फॉर अ पार्टी और फीस्ट, अगर कोई पार्टी हो रही है, कोई फीस्ट हो रही है, तब क्या चाहिए? ब्रेड चाहिए। फॉर अ डॉटर्स एंगेजमेंट, उसके लिए क्या चाहिए? सैंडविचेस होते हैं। और क्रिसमस में क्या चाहिए? केक्स एंड बोलिनहाज। इस तरीके से आपको यहाँ मैच करना है, मतलब मैंने यहाँ आपको ऑलरेडी मैच करके पूरा आंसर दे रखा है, इसको देख लो। ठीक है। What did the bakers wear? ठीक है, आप बेकर्स जो हैं क्या पहनते थे? अब दोनों, दो टाइम से दोनों टाइम का बताना है। पोर्टुगीज डेज में जब पोर्टुगीज रूल था उस टाइम क्या पहनते थे, और जब ऑथर एक छोटा बच्चा था तब क्या पहनते थे। तो in the Portuguese days the bakers wore a peculiar dress known as kabai. ठीक है, पोर्टुगीज डेज के टाइम, पोर्टुगीज रूल के टाइम वो क्या पहनते थे? एक ऐसा अजीब सा फ्रॉक ड्रेस पहनते थे जिसको क्या बोला जाता है? कबाई। ठीक है, it was a single piece long frock reaching down the knees. एक पूरी लंबी सी ऐसी पूरी घुटनों तक की फ्रॉक होती थी वो।
When the author was young, the bakers wore a shirt and trousers which were shorter than full length ones and longer than half pants. जब ऑथर छोटे थे तब बेकर्स क्या पहनते थे? शर्ट और ऐसे ट्राउजर जो नी लेंथ से तो नीचे होते थे और लॉन्ग फुल पैंट से ऊपर होते थे। ठीक है, इस तरीके से आपको क्वेश्चंस आ जाएं तो आपको आंसर देना है। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर आपको। चलो, who invites the comment he is dressed like a peddler और वाई। ठीक है, किसको ऐसे कमेंट्स कर दिए जाते थे कि तुमने तो पैडर की तरह कपड़े पहने हुए हैं और क्यों? तो anyone who wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a pedder. This is because a pedder used to dress like that. कोई भी लड़का अगर दिख जाता था ना जिसने ऐसी हाफ पैंट्स पहनी हो जो उसकी घुटनों से नीचे जा रही हो, तो उसको ये कमेंट कर दिया जाता कि तुमने तो पैडर जैसे कपड़े पहने, क्योंकि उस टाइम में पैडर ही जो बेकर्स होते हैं वो ऐसे कपड़े पहनते थे। Where were the monthly accounts of the baker recorded? जो बेकर होता था उसके जो मंथली अकाउंट है वो कहाँ लिखे जाते थे? तो the monthly accounts of the bakers were recorded on some wall with a pencil. Wall पे लिखे जाते थे पेंसिल से। What does a jackfruit like appearance mean? Jackfruit जैसी अपीयरेंस का मतलब क्या है? मोटा ताज़ा शरीर है ना, plump physique like a jackfruit. ठीक है, ऐसे छोटे छोटे से क्वेश्चन एंड आंसर्स और बहुत ईजी हैं। ठीक है, अब इसके थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट वाले देख लो। Which of the these statements are correct? यहाँ पे आपको कुछ, अ, स्टेटमेंट्स दिए हैं, आपको बताने कि कौन से करेक्ट है कौन से इनकरेक्ट है। The pedder was an important person in the village in old times. Pedder एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन माना जाता था पुराने टाइम में, माना जाता था तो correct. Pedders still exist in Goan villages. अभी भी गोवा के गांवों में पैडर्स हैं, है ना, तो correct. The pedders went away with the Portuguese. Pedders भी पोर्टुगीज के साथ चले गए थे, तो ऐसा नहीं था, हमने पढ़ा कि पोर्टुगीज रूल चले गया था लेकिन फिर भी पेडर्स थे, तो ये क्या हो गया, incorrect. The pedders continue to wear a single piece long frock. Pedders जो है हमेशा उन्होंने बाद में भी कंटिन्यू रखा single piece, piece long frock पहनना, नहीं चेंज हो गए थे उनके कपड़े, शर्ट और छोटा trouser. Bread and cakes were an integral part of Goan life in old days. Bread और केक जो है वो एक मतलब अंदरूनी हिस्सा, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गए थे गोवान विलेजेस में, तो बन गए थे, correct. Traditional bread baking is still a very profitable business. वही वाली ब्रेड वगैरह जो पहले बनती थी अभी भी वो बिजनेस उतना ही प्रॉफिटेबल है, तो है correct. Pedders and their families starve in the present time. Pedders और उनकी फैमिलीज भूखी रह जाती थी, तो गलत है भाई, खुद बना रहे हैं और इतना अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है तो कैसे रह सकते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इनकरेक्ट। ठीक है। Is bread an important part of Goan life? How do you know this? क्या ब्रेड एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है गोवा की लाइफ का और आपको ये बात कैसे पता?
तो yes, bread is an important part of Goan life. हाँ, ब्रेड जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है गोवा की लाइफ का। It is needed for marriage gifts. अब यहाँ पे आप सारे उसके बेनिफिट्स लिख दोगे कि भाई मैरिज गिफ्ट्स के टाइम में काम आते हैं, पार्टीज या भोज होते हैं तब काम आते हैं। Bread is needed by a mother for preparing sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. Bread की ज़रूरत पड़ती है उस माँ को जिसकी बेटी की सगाई होती है ताकि वो सैंडविचेस बना सके। Tick the right answer. What is the tone of the author when he says the following? अब तुम्हें यहाँ पे ना ऑथर की स्पीच दी हुई, लाइन दी हुई है और तुम्हें बताना है कि उसका टोन कैसा है। The third and the jingle of the traditional bakers bamboo can still be heard in some places. अभी भी वो झंझनाहट और आवाज़ जो है वो सुनाई देती है कहीं कहीं जगहों पर। तो उसकी जो टोन है क्या वो नॉस्टैल्जिक है या होपफुल है या सैड है? तो ऑब्वियसली वो अपना बचपन याद कर रहा है तो टोन कैसी है? नॉस्टैल्जिक है। Maybe the father is not alive but the son still, still carries on the family. शायद ही फादर अब शायद जिंदा ना हो लेकिन उनके जो बेटे हैं वो अभी भी ये प्रोफेशन को कैरी कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, नॉस्टैल्जिक हो रहा है, होपफुल हो रहा है या सैड हो रहा है? तो यहाँ पे एक आशा है कि भाई हाँ अभी भी वो चीज़ है, अभी भी हम वो चीज़ जाके इंजॉय कर सकते हैं। I still recall the typical fragrance of those loaves. मैं अभी भी उस ब्रेड की फ्रेगरेंस, अ, याद कर पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ। तो ऑब्वियसली भाई आप क्या कर रहे हो, कुछ चीज़ याद कर रहे हो तो ऑब्वियसली नॉस्टैल्जिक टोन है। The tiger never brushed his teeth, hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. शेर तो कभी ब्रश नहीं करता खाने से पहले, और वैसे भी जब गरम-गरम चाय पी लेते हैं तो सब अपने आप साफ हो जाता है। तो यहाँ पे टोन कैसा था, फनी था, ताकि आप हंसो, है ना। तो इस तरीके से आपको सिंपल सिंपल अगर क्वेश्चंस आ जाएँ तो इस तरीके से आंसर करने हैं, ठीक है। चलो, cakes and bolinhas are a must for Christmas as well as other festivals. Cakes और बॉलिनहास जो है क्रिसमस के लिए बहुत ज़रूरी और दूसरे फेस्टिवल्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है, मैटर ऑफ फैक्ट, क्योंकि ये फैक्ट है कि हाँ भाई ये ज़रूरी थे, होने ही थे। The baker and his family never starve, they always look happy and prosperous. Baker और उसकी फैमिली कभी भूखे नहीं रहे, वो हमेशा खुश और फले फूले लगते थे। तो ये भी मैटर ऑफ फैक्ट ही है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन एंड आंसर्स करना है। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो था इसमें वो क्या था हमारा, कोर्ग, ठीक है। आ जाओ अब जल्दी से कोर्ग का पढ़ लेते हैं। राइटर कौन है इसके, लोकेश अब्रोल। तो the writer describes the hill station of Coorg located in the Western Ghats in the state of Karnataka. तो राइटर क्या डिस्क्राइब कर रहे हैं, एक जगह डिस्क्राइब कर रहे हैं जिसका नाम क्या है, कोर्ग, जो एक हिल स्टेशन है, जो कहाँ पर है, वेस्ट घाट्स की तरफ है, कर्नाटका में। It is located midway between Bangalore and Mangalore. कहाँ पर है वो, बैंगलोर और मैंगलोर के बीच में। क्वेश्चन आ सकता है कहाँ पर है कुर्ग, तो क्या लिखोगे, between Mangalore, Bangalore and Mangalore. The suitable time to visit Coorg is from September to March. Coorg जाने का सबसे अच्छा टाइम कब है, सितंबर से मार्च के बीच का। The place is famous for coffee plantations and spices. यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या प्लांटेशन होती है, किस चीज़ की होती है, कॉफ़ी की और मसालों की।
There are abundant rain forest which over cover 30% of the area. वहाँ पे बहुत अच्छी मात्रा में रेन फॉरेस्ट है, मतलब कूर्ग का 30% क्या है, रेन फॉरेस्ट कवर कर रखा है। The Coorgi man are brave warriors who are permitted to keep firearms without a licence due to their trustworthiness. ठीक है, कूर्गी जो लोग हैं वो क्या हैं, बहुत बहादुर वॉरियर्स हैं जिन्होंने फाइट वगैरह भी करी है पहले, है ना, और उनको जो है वहाँ पर इजाज़त है वो फायर आर्म्स वगैरह मतलब औजार वगैरह रख सकते हैं क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा भरोसे वाले हैं। The women of Coorg are pretty. वहाँ की जो औरतें हैं वो बहुत सुंदर हैं। Coorg is also known as Kodavu and the Kodavus though are Hindus by religion but their custom differ from those mainstreams Hindus. ठीक है, कूर्ग को कोडावू भी बोला जाता है और वहाँ के लोगों को कोडावूज भी बोला जाता है, जो रिलीजन से, धर्म से तो हिंदू हैं लेकिन बहुत डिफरेंट हैं एक टिपिकल हिंदू से। They marry within their community, वो अपनी कम्युनिटी में ही शादी की उन्होंने। Kodavus are said to be of Greek और अरेबिक डिसेंट। कोडावुस को क्या माना जाता है, ये शायद इनके पूर्वज या तो ग्रीक थे, ग्रीस के थे या फिर अरब के थे। Some soldiers of Alexander's army settled there. Also as the ethnic dress of the Kodavus Kuppia is similar to the Arab garment kufiya. It is said that maybe their ancestors were Arab, Arabs और कुर्द्स। ठीक है, ऐसा माना जाता है कि अलेक्जेंडर की आर्मी के कुछ लोग थे जो वापस नहीं जा पाए तो यहीं सेटल हो गए, और उनकी जो ड्रेस है वो कैसी लगती है, अरब के कुफिया जैसी लगती है, और उनकी खुद की ड्रेस को क्या बोला जाता है, कुप्पिया। ठीक है, जो इसी वजह से उनको क्या माना जाता है कि वो या तो अरब्स के या ग्रीक के डेसेंट हैं। ठीक है, the river Kaveri originate from Coorg. River Kaveri जो है वो कूर्ग से होती है। The fish named Mahseer is found in the river. Mahseer मछली यहाँ मिलती है। Many animals and birds like kingfisher, langur, squirrels and elephants can be spotted along the river. यहाँ पे अलग-अलग तरीके के जानवर कावेरी रिवर के पास देखने को मिलते हैं। Tourists relax in the serene atmosphere and also enjoy adventure sports like river rafting, canoeing, rappelling, mountain biking, rock climbing and trekking. यहाँ पे लोग आके काफ़ी मतलब इतना शांत और इतना प्यारा एटमॉस्फेयर है उसको एंजॉय करते हैं। काफ़ी सारे स्पोर्ट्स हैं यहाँ पर, जैसे रिवर राफ्टिंग है, बोटिंग हो गई, कनोइंग छोटी-छोटी बोट्स में बोटिंग हो गई, ट्रैकिंग करना हो गया, है ना, माउंटेन बाइकिंग हो गई। While trekking on the nature trails, animal like macaque macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris can be spotted on the trees. आपको ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस तरीके के एनिमल्स देखने को मिलते हैं, तो आपको ये नाम लिखने। The major tourist attraction are Brahmagiri hills, Nisargadham Island and Bylakuppe Tibetan settlements. Coorg gives visitor a feel of India's diverse culture. ठीक है, तो जो हमने चैप्टर पढ़ा था ये उसका ओवरव्यू है, इसको हिंदी में भी देख लो। लेखक कर्नाटक राज्य में पश्चिमी पश्चिमी घाटों में स्थित कूर्ग नाम के हिल स्टेशन का वर्णन करता है। यह बेंगलोर और मैंगलोर के बीच में स्थित है। कूर्ग घूमने का उपयुक्त समय सितंबर से मार्च तक है। ये स्थान कॉफ़ी के बागानों और मसालों के लिए प्रसिद्ध है। भरपूर मात्रा में वर्षा वन है जो 30% क्षेत्र को कवर करता है। कूर्गी पुरुष बहादुर योद्धा हैं जिन होते हैं जिन्हें उनकी विश्वसनीयता के कारण बिना लाइसेंस के अग्नि अग्नेयास्त्र है ना, फायर आर्म्स रखने की अनुमति होती है। कूर्ग की महिलाएं बहुत खूबसूरत होती हैं। कूर्ग को कोडाव और कोडावस के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि धर्म से वे हिंदू हैं, लेकिन उनके रीति रिवाज मुख्य धारा के हिंदुओं से अलग हैं। वे अपने समुदाय के भीतर शादी करते हैं। कोडावस को ग्रीक या अरबी मूल का कहा जाता है। सिकंदर की सेना के कुछ सैनिक वहीं बस गए थे। इसके अलावा कोडावस की जातीय पोशाक के रूप में कुप्पिया अरब परिधान कुफिया के समान है। ऐसा कहा जाता है कि शायद उनके पूर्वज अरब या कुर्द थे। कावेरी नदी कूर्ग से निकलती है। मासिर नाम की मछली इस नदी में पाई जाती है। किंगफिशर, लंगूर, गिलहरी और हाथी जैसे कई जानवरों और पक्षियों को नदी के किनारे देखा जा सकता है। पर्यटक शांत वातावरण में आराम करते हैं और river rafting, canoeing, rappelling, mount biking, mountain biking, rock climbing और ट्रैकिंग जैसे साहसिक खेलों का भी आनंद लेते हैं। प्रकृति की पगडंडियों पर ट्रैकिंग करते समय मककुस, मालाबार गिलहरी, लंगूर और स्लेंडर लॉरिस जैसे जानवरों को पेड़ों पर देखा जा सकता है। प्रमुख पर्यटक आकर्षण ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ, निसर्गधाम द्वीप और बाइलाकुप्पे तिब्बती बस्तियां हैं। कूर्ग आगंतुकों को भारत की विविध संस्कृति का अनुभव कराता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने पढ़ा उसका हिंदी ट्रांसलेशन देखा हमने। ठीक है, ठीक है, चलो अब इसकी थीम देखो। The essay is a descriptive writing about the famous hill station in South India, Coorg or Kodagu district of Karnataka state. It describes the Coorgi lifestyle, the people, their culture, tradition, the natural beauty and various attraction that place provides for tourists.
ठीक है, तो यहाँ क्या बोला जा रहा है कि ये ऐसे क्या है, एक डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है। डिस्क्रिप्टिव राइटिंग जो पूरा डिस्क्रिप्शन दे रहा है एक हिल स्टेशन का, जिसका नाम क्या है, कूर्ग। ठीक है, और उसको हम क्या बोल सकते हैं, कोडागू डिस्ट्रिक्ट भी बोल सकते हैं कर्नाटका का। It describes the Coorgi lifestyle, the people, their culture, tradition, the natural beauty and various attraction that the place provides for tourist. ठीक है, कि यहाँ पे भाई किस तरीके की प्रथा थी, किस तरीके के लोग थे, उनका कैसा रहन सहन था, है ना, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें फेमस थी, क्या-क्या अट्रैक्शन थी लोगों के लिए, टूरिस्ट के लिए, ये सब हमने इसमें पढ़ा। The bravery of the Coorgi men, their ancestry and traditional costume have been discussed elaborately. उनकी बहादुरी के बारे में, उनके ट्रेडिशन के बारे में, उनकी कॉस्ट्यूम के बारे में यहाँ बात हुई है। ठीक है, तो ये इसी चैप्टर, इसी चीज़ों के अकॉर्डिंग रिवॉल्व किया था ये चैप्टर, इसलिए इसकी थीम है। चलो अब इसके वर्ड मीनिंग्स देखो। वेंडर विक्रेता है ना, शॉपकीपर्स वगैरह, कोई ठेले वाला जो कुछ बेच रहा है। सिप्ट चुस्की लेना। व्यू विस्मयादि बोधक के शब्द। आर्डेंट प्रबल। कीना उत्सुक। मैग्निफिसेंट शानदार। बैकड्रॉप पृष्ठभूमि। डेंसली वुडेड घने जंगल। स्टर्डी मजबूत। ब्लोइंग आउट बाहर निकलना। कंसंट्रेशन, अब देखो कंसंट्रेशन के भी अलग-अलग मतलब है। यहाँ पे कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, कोई बहुत ज़्यादा मात्रा में कोई चीज़ होना। लेजेंड्स किंवदंतियों, मतलब ऐसी स्टोरी जिसमें कोई मतलब मैसेज है इस तरीके की। ट्विक्स टहनियाँ। स्कॉफ्ट उपहास। एसेटिक तपस्वी, साधु वगैरह जो होते हैं। आईलिड्स पलकें। मेडिटेशन साधना। बैनिश्ड निर्वासित। बेवरेज पेय पदार्थ। क्लेटर्ड तीखी आवाज। प्रून्ड छटाई। एप्रन बाहरी पोशाक। स्प्राउटेड अंकुरित। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स देख लो। Ncert वाले थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेयर इज कूर्ग। जैसा कि मैंने आपको बोला क्वेश्चन आ जाता है कि कूर्ग कहाँ है, तो कूर्ग और Kodagu is the smallest district of Karnataka. Coorg जो है सबसे छोटा जिला है कर्नाटका का, और ये कहाँ पर है, it is situated midway between Mysore and the coastal town of Mangalore. कहाँ पर है, between Mysore and the coastal town of Mangalore. Mysore basically कहाँ है, बैंगलोर में, इसलिए बैंगलोर भी लिख सकते हो। What is the story about the Kodagu people's descent. ठीक है, क्या स्टोरी है कोडावू के लोगों की कि वो किनके डेसेंट है और क्यों है, वो बताना है। तो the fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और अरबिक डिसेंट। ये माना जाता है कि ये जो इतने बहादुर लोग हैं ये किनके, अ, डिसेंट हैं, डिसेंडेंट्स हैं, किनके, अ, ग्रीक्स के या अरबिक डिसेंट है। As one story goes, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here. ठीक है, अलेक्जेंडर की आर्मी का एक हिस्सा थे ये लोग जो क्या हुआ इस कोस्ट पर आए साउथ की तरफ और यहीं सेटल हो गए, क्योंकि इनका वापस जाना इम्प्रैक्टिकल हो गया था, इम्पॉसिबल हो गया था। They married among the locals, इन्होंने वहीं लोकल्स वुमेन, वुमेन से शादी की। Since they wear kuppia it resembles the kufiya worn by the Arabs and the Kurds. क्योंकि वो कुफिया पहनते थे जो अरब के क-, अरबिक कपड़ों से मिलता जुलता था कुफिया से, इसलिए इन्हें अरब से भी, अ, रिजेंबल किया जाता था। What are some of the things you know about? आपको इन, इनके बारे में क्या-क्या पता है? लोगों के बारे में, पीपल ऑफ कुर्ग, उन वहाँ के लोगों के बारे में, तो they are fiercely independent people and have descendant from Greeks और दी अरब्स। तो वो बिल्कुल बहादुर लोग थे, इंडिपेंडेंट लोग थे, और जो किनके, इनके पूर्वज कौन थे, या तो ग्रीक्स थे या अरब्स थे। Main crop of Coorg, main crop क्या था कुर्ग का? Coffee. The sport it's offered to tourism, वहाँ टूरिस्ट को क्या-क्या करने को मिलता था? It mostly offers adventure sports which include river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing और माउंटेन बाइकिंग। तो आपको यहाँ सारे स्पोर्ट्स लिखने हैं। The animals you are likely to see in Coorg, वहाँ पे आपको क्या, कौन-कौन से एनिमल्स देखने को मिल सकते हैं? जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, क्वेश्चन आ सकता है, तो वहाँ क्या-क्या देखने को मिल सकते हैं? Macaques, Malabar squirrel, langur, slender loris, elephants etcetera. Its distance from Bangalore and how to get there. Distance कितनी और आप कैसे जा सकते हो? तो आप बाय रोड जा सकते हो, कितना? 250 से 260 किलोमीटर बैंगलोर से है ये, ठीक है। इस तरीके से आंसर करना है। Here are 6 sentences with some words in italics. Find phrases from the text that have the same meaning. ठीक है, यहाँ पे, अ, जो लिखा हुआ है इसमें से कुछ कुछ, मतलब ये जो स्टेटमेंट है इसको उस पैराग्राफ में से आपको मीनिंग देखकर बताना है। जैसे during monsoon it rain so heavily that tourist do not visit Coorg. ठीक है, जैसे कि आपको ये लिखा हुआ है कि भाई, अ, मानसून के टाइम इतनी बरसात होती है कि टूरिस्ट जो है वो यहाँ पर नहीं आते हैं। ठीक है, तो पैराग्राफ 2 में ऐसी कौन सी लाइन थी जो ये चीज़ बताती है? तो पैराग्राफ 2 में लाइन थी it pours enough to keep many visitors away. ठीक है, इतनी बारिश होती है कि जिससे विजिटर्स दूर रहते हैं। इस तरीके से आपको उस पैराग्राफ में से वो लाइन निकाल कर यहाँ लिखनी है। Some people say that Alexander's army moved south along the coast and settled there. ठीक है, यहाँ पे जैसे लिखा है कि कुछ लोगों का कहना है कि अलेक्जेंडर की आर्मी के कुछ लोग साउथ की तरफ चले गए थे कोस्ट पे और वहीं सेटल हो गए। तो पैराग्राफ 3 में ऐसी कौन सी लाइन है जो ये वाली बात बताती है? तो as the story goes Alexander's army moved south along the coast and settled there. The Coorg people are always ready to tell stories of their sons and fathers well. Coorg के लोग हमेशा तैयार रहते हैं अपने, अ, फादर्स की, अपने बच्चों की बहादुरी की कहानियाँ सुनाने के लिए। पैराग्राफ 4 में ऐसी कौन सी लाइन है जो ये बात बताती है? They are more than willing to recount numerous tales of valour related to their sons and fathers. ठीक है, तो इस तरीके से आपको उस पैराग्राफ में से वो लाइन ढूंढ कर लिखनी है।
Even people who normally lead an easy and slow life get smitten by the high energy adventure sport of Coorg. Even जो लोग नॉर्मल लाइफ, साधारण सी लाइफ जीते हैं, वो भी यहाँ आकर एडवेंचरस हो जाते हैं। पैराग्राफ 6 में ऐसी कौन सी लाइन है जो ये बात दिखाती है? तो the most laid back people individuals become converts to the high energy sports of Coorg. The theory of the Arab origin is supported by the long, long coat with embroidered waist belly they wear. Paragraph 3 में ऐसी कौन सी लाइन है जो ये दिखाती है कि जो अरब ओरिजिन, अ, वाली जो थियरी है वो इसलिए सपोर्ट की जाती है क्योंकि उनके कपड़े वैसे ही लगते हैं। तो the theory of Arab origin draws support from the long coat with embroidered waist belt they wear, ऐसी सेम लाइन थी। Macaques Malabar squirrel observe you carefully from the free canopy. Paragraph 7 में का-, कैसे लिखा है ये? Macaques Malabar squirrels keep a watchful eye from the tree canopies. इस तरीके से आपको उन पैराग्राफ में से जो ये लाइन का मीनिंग निकालते हैं वो वाली लाइन लिखनी है, ठीक है। इसके बाद इसमें एक लास्ट चैप्टर और था जो था टी फ्रॉम आसाम, है ना, चाय के बारे में था जो चैप्टर हमारा, और किसके द्वारा लिखा गया था? अरूप कुमार दत्ता के द्वारा। इसका ओवरव्यू देख लो आप। The story revolves around the infamous beverage tea, telling us more about its history and discovery. ठीक है, ये जो स्टोरी है ये किस बारे में है? जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर बेवरेज है, पीने वाला पदार्थ है, जो क्या है? चाय। ठीक है, उसके बारे में है कि उसकी हिस्ट्री क्या थी और उसकी डिस्कवरी कैसे हुई। It begins from the scene where two friends Pranjol and Rajveer are set to go to Assam, Pranjol's hometown, when a tea vendor asked them if they would like to have some freshly made tea. ठीक है, स्टोरी का जो पहला सीन है वो कहाँ का है कि एक ट्रेन के डब्बे का है जहाँ पे दो दोस्त हैं, ठीक है, प्रांजोल और राजवीर, जो कहाँ जा रहे थे? प्रांजोल के घर जा रहे थे, जो कहाँ पर है? आसाम में है। ठीक है, उस वक्त क्या हुआ कि एक चाय वाले ने उनसे चाय का पूछा। They buy two cups joining almost every other person in their compartment. उन्होंने भी दो कप चाय ली जैसे कि वहाँ के सारे जो डिब्बे में लोग थे उन्होंने ली थी। From there, the journey begins and Pranjol starts reading his detective book while Rajveer decides to enjoy the scenic beauty. अब उनकी जो सफ़र था ये वो शुरू हुआ। प्रांजोल जो है क्योंकि उसको इतना इंटरेस्ट नहीं था, उसके लिए ये चीज़ नॉर्मल थी, बाहर की सारी सीनरी अच्छी अच्छी और टी वगैरह के बारे में उसका नॉर्मल था क्योंकि वो वहीं पला बड़ा था, तो वो अपनी डिटेक्टिव बुक पढ़ा था। लेकिन राजवीर जो है उसको काफ़ी इंटरेस्ट आ रहा था इस चीज़ में, तो वो बाहर सीनरी इंजॉय कर रहा था। There were soft green paddy fields followed by tea bushes. काफ़ी अच्छे अच्छे हरी फील्ड्स दिख रहे थे, खेत दिख रहे थे और चाय की अच्छी अच्छी झाड़ियाँ और खेत थे। Rajveer is very excited on seeing such large plantations of tea, but Pranjol is unable to match the same level because he was born and brought up in Assam. Rajveer जितना ही एक्साइटेड था, रांजोल, प्रांजोल वो लेवल मैच नहीं कर पा रहा था क्योंकि प्रांजोल के लिए वो चीज़ें बिल्कुल नॉर्मल थी क्योंकि वो वहीं पला बड़ा था, जैसा कि मैंने आपको बताया।
Famously known as the tea country, क्योंकि आसाम को क्या माना जाता है, tea country. Visiting there for the first time, Rajveer did a lot of study about how tea was discovered and that it dates back to 2700 BC. वहाँ जाने के लिए राजवीर इतना एक्साइटेड था कि उसने अपनी पहले से रिसर्च वगैरह कर रखी थी और उसको वहाँ से क्या मालूम चला कि टी जो है सबसे पहले कब डिस्कवर हुई थी, 2700 बीसी में। According to what he read, it was first consumed in China and reached Europe in the 16th century. जो उसने पढ़ा था उसके हिसाब से टी सबसे पहले चाइना में डिस्कवर की गई थी, उसके बाद वो यूरोप आई सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, where it was mostly popular for its medicinal properties. और यूरोप में भी वो पहले पीने के लिए नहीं थी, वो किस वजह से पॉपुलर हुई, उसकी मेडिसिनल दवाई वाली प्रॉपर्टीज़ की वजह से। There are numerous stories as to how it was discovered. ठीक है, बहुत अलग-अलग स्टोरीज हैं कि टी कैसे डिस्कवर की गई, टी कैसे जानी गई। One about a Chinese emperor and the other about a Buddhist monk. एक स्टोरी चाइनीज एम्परर की थी और एक थी एक बुद्धिस्ट बुद्ध साधु की। The former linked the taste of it, like the taste of it, while the latter used it to get rid of sleep. ठीक है, तो चाइनीज एम्परर वाली स्टोरी क्या थी कि उसे इसका टेस्ट पसंद आया, है ना। आ, क्या हुआ था कि एक्सीडेंटली टहनी की ये गिर गई थी, ट्विग गिर गई थी चाय की उसमें पानी में, जिससे एक अच्छा स्वाद आया, तो ऐसा कहा जाता है उसकी वजह से टी डिस्कवर हुई। और अगर हम बुद्धिस्ट मोंक वाली स्टोरी देखें तो उनको बहुत नींद आती थी, तो उन्होंने चाय को अपनी नींद जगाने के लिए पीना शुरू किया था। इस तरीके से चाय डिस्कवर की गई। तो अलग-अलग स्टोरीज हैं सब जगह। As they were having this discussion, they reached their destination where Pranjol's parents had come to receive them and take them to their tea garden. ठीक है, अब जब वो ये सारी बातें कर रहे होते हैं, वो स्टेशन पहुंच गए होते हैं, वहाँ प्रांजोल के पेरेंट्स जो है उन्हें लेने के लिए आए होते हैं और अपने टी गार्डन में ले जाते हैं। On their way they passed a cattle bridge and gave way to a truck filled with tea leaves, which drew their attention to the fact that it was the second sprouting season. ठीक है, अब जब वो घर जा रहे होते हैं तो उन्हें रास्ते में एक अच्छा ब्रिज दिखता है, उसके बाद एक ट्रक दिखता है जिसमें टी लीव्स भरी हुई होती हैं। फिर उन्हें मालूम चलता है कि ये सेकंड स्प्राउटिंग है। सेकंड स्प्राउटिंग का मतलब कि भाई एक बार इससे पहले हो गई इसकी खेती, है ना। Rajveer indeed did a lot of study before coming, which impressed Pranjol's father and he intended to learn a lot more. Rajveer काफ़ी ज़्यादा स्टडी और रिसर्च करके आया था, जिससे प्रांजोल के फादर उससे काफ़ी इम्प्रेस्ड हुए और उसे और भी सीखने की चाह थी टी के बारे में। ठीक है, इस तरीके से आपका यहाँ पे पूरी स्टोरी का एक मैंने छोटा सा ओवरव्यू दे दिया। हिंदी वर्जन भी देख लो इसका। कहानी कुख्यात पेय चाय के इर्द गिर्द घूमती है, जो हमें इसके इतिहास और खोज के बारे में बताती है। यह उस दृश्य से शुरू होता है जहां दो दोस्त प्रांजल और राजवीर प्रांजल के गृह नगर आसाम जाने के लिए तैयार होते हैं, जब एक चाय विक्रेता उनसे पूछता है कि क्या वे कुछ ताज़ी बनी चाय लेना चाहेंगे। वे दो कप चाय खरीदते हैं और अपने ट्रेन के डिब्बे में लगभग हर दूसरे व्यक्ति के साथ मिल जाते हैं जिन्होंने चाय ली। वहाँ से यात्रा शुरू होती है और प्रांजल अपनी जासूसी किताब पढ़ना शुरू करता है।
जबकि राजवीर ट्रेन के बाहर की प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने का फैसला करता है। वहाँ हरे धान के खेत थे और उसके बाद चाय की झाड़ियाँ थी। चाय के इतने बड़े बागानों को देखकर राजवीर बहुत उत्साहित होता है, लेकिन प्रांजोल उसके उत्साह स्तर में से मेल नहीं खाता, क्योंकि उनका जन्म और पालन पोषण आसाम में हुआ था, जिसे टी कंट्री के नाम से जाना जाता है। उसके लिए ये बाग कहीं कोई नई चीज़ नहीं थे। ठीक है, बाग, बाग नहीं बाग। पहली बार वहाँ जाने से पहले राजवीर ने इस बारे में बहुत अध्ययन किया कि चाय की खोज कैसे हुई और ये 2700 ईसा पूर्व की है। उन्होंने जो पढ़ा उसके अनुसार चाय का सेवन पहली बार चीन में किया गया था और 16वीं शताब्दी में चाय यूरोप पहुंची, जहां ये अपने औषधीय गुणों के लिए ज़्यादातर लोकप्रिय थी। इसकी खोज कैसे हुई इसके बारे में कई कहानियां हैं, एक चीनी सम्राट के बारे में और दूसरी बौद्ध भिक्षु के बारे में। पहले वाले को इसका स्वाद पसंद आया, जबकि बाद वाले ने इसका इस्तेमाल नींद से छुटकारा पाने के लिए किया। जब वे ये चर्चा कर रहे थे, वे अपने गंतव्य पर पहुंच जाते जा पहुंचे, जहां प्रांजल के माता-पिता उन्हें लेने और उन्हें अपने चाय बागान में ले जाने के लिए आए थे। अपने रास्ते में उन्होंने एक मवेशी पुल को पार किया और चाय की पत्तियों से भरे एक ट्रक को रास्ता दिया, जिसने उनका ध्यान इस तथ्य की ओर आकर्षित किया कि यह मौसम चाय की दूस-, दूसरा अंकुरित फसल का था। राजवीर ने आने से पहले वास्तव में बहुत अध्ययन किया, जिससे प्रांजल के पिता प्रभावित हुए और उसका इरादा और भी बहुत कुछ सीखने का था। ठीक है, तो ये उसका वर्जन हो गया, हिंदी वर्जन। अब इसकी थीम देखो। This is an informative writing where the author talks about the tea gardens of Assam, the importance of tea for the world and also tells us many legends associated with it. ठीक है, ये एक बहुत इंफॉर्मेटिव राइटिंग है जिसमें चाय के बारे में हमने चीज़ें जानी और चाय कैसे डिस्कवर की गई उसके बारे में अलग-अलग स्टोरीज देखी। It starts right from the origin of tea and how it transformed from a medicine to a beverage and finally it became the most popular drink in today's time. ठीक है, ये मतलब पता चला कि कैसे उसका ओरिजिन हुआ, फिर कैसे वो मेडिसिनल पर्पज़ के लिए यूज़ करनी जाने लगी, फिर कैसे जो है उसको एक पॉपुलर ड्रिंक मान लिया गया आज के टाइम में कि आज चाय के बिना लोगों का नाश्ता भी नहीं होता है। ठीक है, इसके वर्ड मीनिंग्स देख लो, वही वाले हैं जो, अ, उधर थे ना, वेंडर वही विक्रेता, ये वाले जो आगे मैंने बताए वही इसके वर्ड मीनिंग्स हैं सारे। ठीक है, अब इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स देखो एनसीईआरटी वाले। This is a tea country now, explain this with reference to Assam. देखो 2013 में भी आया हुआ है ये क्वेश्चन कि अब ये जो एक टी कंट्री है इसको आसाम के रेफरेंस में एक्सप्लेन करो। तो Assam has the world's largest concentration of tea plantation in the world. Assam में सबसे ज़्यादा संख्या में जो है टी प्लांटेशंस हैं दुनिया के। A large number of tea gardens can be found here. यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में टी गार्डन्स पाए जाते हैं। Most of the tea grown in Assam is supplied all over the world. यहाँ पे जितनी भी चाय उगती है वो पूरे वर्ल्ड में सप्लाई की जाती है। What excited Rajveer, why did Pranjol not share his excitement? 2018 में आया हुआ है ये क्वेश्चन कि भाई किस चीज़ से राजवीर एक्साइटेड था और क्यों प्रांजोल उसके एक्साइटमेंट को मैच नहीं कर पाया। The beautiful scenery and wide range of green tea gardens excited Rajveer. बाहर इतने खूबसूरत सीन थे और इतनी ग्रीन टी के गार्डन्स देखकर राजवीर एक्साइटेड हो गया। Pranjol did not share his excitement since he was born and brought up in Assam, a place familiar to him. ठीक है, प्रांजोल जो है वो बहुत एक्साइटेड नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि वो आसाम में ही पला बड़ा है और उसके लिए ये सब नॉर्मल था। Which Chinese story did Rajveer tell about the discovery of tea? Chinese story जो थी टी के बारे में वो बतानी है। तो there was a Chinese story about tea. It was said that there was a Chinese emperor, he always drank boiled water. तो एक चाइनीज सम्राट था जो हमेशा उबला हुआ पानी पीता था। Once while boiling the water some leaves of the burning twigs fell into the pot. एक बार जब वो पानी उबाल रहा होता है तो कुछ चाय की पत्तियां जो हैं वो गिर जाती हैं उसके चाय के पो-, उसमें पानी में। The boiled water gave a delicious flavour, they were tea leaves. ठीक है, और उससे क्या हुआ, पानी में एक बहुत अच्छा टेस्ट आया और वो क्या थी, टी लीव्स, और ऐसे ही फिर टी की डिस्कवरी हुई। ठीक है, इसी के साथ आपका जो आज वाला चैप्टर है वो यहाँ फिनिश हो जाता है। ठीक है, जो वर्ड मीनिंग्स थे जो मैंने कूर्ग में कराए थे ना वो दोनों मिक्स हैं। ठीक है, तो ये सेम ही दोबारा लिख दिया है मैंने, तो आप वहाँ से भी देख सकते हो और ये भी देख सकते हो। ठीक है, तो इसी के साथ आज की क्लास हम यहाँ फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.